ह्यासरे लिए कि बड़ी खबर सामने आरे हैं नाइब स्धी बीज़े पींचे विधायक दल के नेता चुने गए है। नाइब सिंग्सैनी Susy ली बार हर्याना के स्थीअम बनेंगे। अगए वथ्यान χete मेंचे बने ऻुकत है और नायब सेनी कल हर्याना के सीम पत की शुपत लेंगे ये बड़ी जौनकारी सामने आ रही है नायब सिंग सेनी दूसरी बार हर्याना के सीम बनेंगे ये बड़ी जौनकारी आपको बता रहे हैं वो सीम पत की शुपत लेंगे कल तस्वीरों में भी आप देख सकते हैं नाय नायब सेनी के नाम पर सर्व सम्मती से प्रस्ताफ पास हुआ और उस पर मुहर लगाई गई ये बड़ी जानकारी आपको बता रहे हैं कल हर्याना में स्थीयम पत की वो शपत लेते हुए नज़र आएंगे कल शपत ग्रहेंट समारों है और इससे पहले आज ये विदायक दल की एक बैठक का आयोजन किया गया था जिसमें आज ये बड़ा फैसला लिया गया है और नायब सेनी को बीजेपी विदायक दल का नीता चुना गया है कल वो हर्याना में स्तियम पत की शपत लेते हुए नसर आएंगे ये बड़ी जानकारी स्वक्त की आपको बता रहे है जोहां हर्याना में नायब सेनी को बीजेपी ने विदायक दल का नेता चुन लिया गया है ये बड़ी जानकारी सामने आ रही है अनिलविज कृष्ण बेदी ने नायब सेनी के नाम का प्रस्ताव रखा था और स्तर्व सम्मती के साथ प्रस्ताव को पास किया गया है ये बड़ा अपडेट इस वक्त का आपको बता रहे है जहां उनके नाम पर मोहर लगी और अब नायब सेनी धूसरी बार हर्याना के स्तियम बनेंगे ये बड़ी जानकावी इस वक्त के सामने आ रही है नायब सैनी कल हर्याना के स्थियम पत की शपत लेंगे ये बड़ा अपडेट इस वक्त का आपको बता रहे है नायब सैनी बीजेपी विधायक दर के नेता चुने गए हैं और अब वो हर्याना में स्थियम पत की शपत कर ल किते हुए नजब आएगे